सिंपल और एजी रेसिपीज के लिए सब्सक्राइब कीजिए अबेदास किचिन को और विडियो सबसे पहले देखने के लिए नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक करें हाई आज हम बनाने जा रहे हैं कुलकाता की फेमिस फ्रेसिपीज में से एक जो है चिकन चाप यहां की वेडिंग्स यहां के फंक्शन्स यहां के फेस्टिविल्स बना चिकन चाप की बिलकुल अधूरी है और यह उतनी ही डिलिशिस बनती है कि आप एक बार खाएंगे तो ब लगाएंगे ताकि मसाला अंदर अच्छे से गुश जाए यह साड़े 600 ग्राम चिकन है अब मैरिनेट रेडी करते हैं उसके लिए आधा कप दही लिया है दो मीडियम प्याज का पेस्ट लिया है एक टेबल स्पून अधरक लसन का पेस्ट अब डालेंगे हम इसमें दो टे साट्तू अगर आपके पास यह नहीं है तो अब बेसं को जरास सबूण के भी डाल सकते है । एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिORCH, एक टीश पून लाल मिORCH, आप टीश पून हल्दीका पाउडर, एक टेबल स्पून विर्यानी मसाला इसका लिंक में आपको दिस्क्रिप्शिन बॉक्स में देदुगी और विर्डियो के एंड में भी एक टीश पून छीनी, नमक अधर नुसार और इसे अच्छे से मिक्स कर लें अभी मिक्स हो गया है आप इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून रोज वाटर आधा टेबलस्पून केवड़ा वाटर और एक चुटकी केसर को एक टेबलस्पून पानी में भिंगोंके इसमें डाला है और दो बूंद मीठा इसे भी mix कर लें अच्छा से अब इस मसाले में हम चिकन के डालेंगे और इसे अच्छा से रप कर लेंगे और इसे कम से कम 2-3 घंडें भेंगोंके रखेंगे जितना ज्यादा आप से मारिनेट करेंगे इतना बहतर इसका टेस्ट होगा इसे आप आप चाहे तो रात भर भी मेरिनेट कर सकते हैं अब एक कडाई में लेंगे हम 50 ग्राम घी आप चाहे तो तेल भी यूज़ कर सकते हैं पर घी से टेस्ट बेटर राता है अब इसमें डालेंगे हम हमारे चिकिन के पीसे जो हमने मैरिने करने के लिए रखे थे इसे हम दोनों तरफ 6-6 मिनट के लिए धीमी आज पे कम से कम पक इसके बाद सारे चिकिन पीसे को एक साथ पकाऊंगे इसे फिर से पलट ले अब यह हो गया है अब इसे हम पैन से रिमॉफ कर लेंगे और बाकी के दो पीसे भी वैसे ही पका लेंगे अब यह भी हो गया है इसे भी पैन से रिमॉफ कर लें और जो बचा हुआ मसाला है वो हम कड़ाई में डाल के अच्छे से भून लेंगे अब यह भून गया है अब इसमें डालेंगे हम चिकिन की पीसे और आधा कप पारी डालके कावा करके इसे धीमी आज पे 7-8 मिनिट के लिए पका लें आठ मिनट बाद इसे एक बार थोड़ा और स्टर कर लें और हमारा चिकिन चाप बिलकुल रेडी है अब करते हम इसकी इसे गर्मा गरम सर्फ करें पराठा तंदूरी रोटी रुमाली रोटी के साथ यह सबसे बहतरीन इसका टेस्ट तब आता है जब आप इसे खाते हैं कुलकाता की बिर्यानी के साथ कुलकाता की बिर्यानी की डिस्क्रिप्शन की लिंक मैं आपको वीडियो के एंड में भी आप इस recipe को जरूर ट्राइ कीजिए और अपने families and friends के साथ share कीजिए और मुझे comment section में बताएं कि आपको यह recipe कैसी लगी और आप सभी को अची लगी तो like का button जरूर दबाएं मेरे चैनल में नए हैं तो subscribe करना बिल्कुल भी न भूलें और हमें Facebook और Instagram में भी follow करें until then do take care see you again thank you